नेशनल एवोड दोजार पंद्रा में बार्थ सरकार में दिया था फूर्ट सेप्टी का सी आई आई का आई वेलकम बैक तू माई यूटूब चैनल और आज हम आए हैं जवलपूर में सिविक सेंटर के पास पंचवटी गौरब में काका दवेली जो की जवलपूर की सबसे दवेली है तो आज हमारे साथ हैं हमारे दोस्त रमन भाई हमारे वलको खास दोस्त हैं तो आईये मेकिंग देखते हैं और सौफ के ओनर से वाटी दार हूं कितने साल पुरानी सौफ है इधर 25 यर्स अच्छा कितने वज़े खुल जाती है तीन वज़े खुलती है दस तो तो क्या मतलब इसका क्या मैटर है तो आपको यह वैसे अलू की दाविली बनती है लेकिन मेरी पोहा की दाविली अच्छा अपको कहीं दाविली मिलेगी मेरे इधर आपको पोहा की मसाला की अच्छा तो इसकी क्या प्राइस अंगली 25 नेशनल एवोड 2015 में बार्द सरक का समीन नेटों तरक है लकिकी बमें सब्सक्राक करें दिया था अच्छा वं सनदोल इन प्रोम मेरे है लें जब मिलीज फिल्च जेट सकते जीए कि अ agent fare तो अभी अंकली हमारी लिए दावेली लगा रहे हैं यह पाउ लेकर मसाला डाल देना पोह का उसके बाले ओनियन डाल दिया पिनट डाल दिया फिर मसाला भर दिया फिर यह मिर्ची वाली चट्मी यह लसन वाली वह बर लेना इसके बाद अमूल बटर से प्राइब कर देना तो अभी अंकली हमारी दावेली लगा रहे हैं बहुत ही स्यार्त बनाते हैं इनकी दावेली पूरी जवल पूर में पेमस है तो इन्हों अच्छे से अभी फ्राइब कर दिया इसको और यह उपर से यह सेव डाल दिया और यह प्यार डाल दिया पीनट डाल दिया तो यह हमारी दावेली कम्प्लीट हो गया तो अभी हमारी दावेली बन गई है तो अब इसके टेस्ट करते हैं तो इसमें पीनट डलाएं और सियो भी डलाएं और ओनियन भी डलाएं इसमें तो अभी हम इसको राइ बसे हैं तो अभी हमारी दावेली बहुत ही अच्छी बड़ी ने बनाई है और इसमें जो ओनियन भी डलाएं और सियो भी डलाएं बहुत अच्छा देस्ट आ रहा है तो आपकी जब भी आएं पंच बटी गोरब सिबिक सेंडर रिपाथ तो अबी मैं फिनिस करता हूं आपकी तो अगली कैसे बनाने श्टार्ट गया तो मलब कबसे दावेली बना रहे है तो किस साल हो गया तो अब अब बोलते किसको है मलब क्या होतिया तो अब जाए गुजराती सब्दें हम उसको इंगलिस में बर्गर बूलते हैं यह मारा स्वाधी सी बर्गर समझ के चलो तो अंकल जी सौब का एड्रेस और बता दीके आप डवा बजार शिविक सेंडर शूपार्टी पंचवधी गवरो होटल के सामने